नमस्कार दोस्तों, ASHUTOSH Shukla official YouTube channel में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज जो हम आपके लिए वीडियो लेकर आए हैं उसमें हम आपके साथ बात करने वाले हैं हाल ही में हुई नियुक्तियों के बारे में। तो अभी हाल ही में अलग-अलग पदों पर कुछ नई नियुक्तियां हुई हैं, तो उन्हीं के बारे में कि अब कौन से पद पर किसने कार्यभार संभाला है उस सबको हम आपके साथ इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए बिना देरी किए हुए हमारी जो आज की वीडियो है उसको शुरू करते हैं। आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन पर भी प्रेस कर लीजिएगा। वीडियो के एंड तक जरूर बने रहिएगा। बीच में आप लोगों के लिए एक इम्पॉर्टेंट जानकारी भी हम आपके लिए लेकर आए हैं। तो चलिए हमारी जो आज की वीडियो है हाल ही में हुई नियुक्तियां उसको शुरू करते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, हाल ही में कौन पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस नियामक बोर्ड के नए अध्यक्ष नियुक्त हुए हैं? ऑप्शन हैं आपके सामने इंदु शेखर चतुर्वेदी, सेकंड है तरुण कुमार, थर्ड है संजीव नंदन सहाय और लास्ट है गुरमीत सिंह। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर क्या है? ऑप्शन सी जो है हमारा यहाँ पर करेक्ट आंसर है, संजीव नंदन सहाय, जिनकी आप इमेज भी यहाँ पर देख सकते हैं। ये हाल ही में पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस नियामक बोर्ड के नए अध्यक्ष नियुक्त हुए हैं। अगर हम बात करें कि इन्होंने किनका स्थान लिया है तो इन्होंने दिनेश के सर्राफ का स्थान जो है लिया है, यानी कि पहले इस पद पर दिनेश के सर्राफ इस पद पर नियुक्त है। अगर हम बात करें पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस नियामक बोर्ड के बारे में तो यह एक वैधानिक निकाय है और इसका जो गठन है वो हुआ था 31 मार्च 2006 को और इसका जो मुख्यालय है ये नई दिल्ली को हुआ था। इसका गठन जो हुआ था ये पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस नियामक बोर्ड अधिनियम 2006 के तहत 31 मार्च 2006 को हुआ था। चलिए बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किसने चर्म निर्यात परिषद के नए अध्यक्ष के रूप में पदभार ग्रहण किया है? फर्स्ट है हमारा, फर्स्ट ऑप्शन है राजेंद्र जलान, सेकंड ऑप्शन है संजय लीखा, थर्ड ऑप्शन है विनोद खोसला और लास्ट ऑप्शन है राहुल भटनागर। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा हमारा ऑप्शन बी, संजय लीखा जो हैं इन्होंने चर्म निर्यात परिषद के नए अध्यक्ष के रूप में अपना पदभार ग्रहण किया है। इन्होंने हाल ही में 17 जून 2021 को अल्पाइन एपलर्स के संस्थापक भी हैं ये संजय लीखा, इन्होंने चर्म निर्यात परिषद के नए अध्यक्ष के रूप में पदभार अपना ग्रहण किया है। अगर हम बात करें चर्म निर्यात परिषद के, तो इस संगठन के अध्यक्ष तो होंगे संजय लीखा और इसके उपाध्यक्ष होंगे राजेंद्र जालान। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
प्रश्न है हमारा अगला, केंद्र सरकार ने किसे डब्ल्यूटीओ में भारत के स्थायी मिशन में काउंसलर के रूप में नियुक्त किया है? ऑप्शंस हैं, फर्स्ट है संजय सिंघानिया, सेकंड है अभिषेक कुमार, थर्ड है आशीष चांदोरकर और लास्ट है अरुणा चौहान। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, आशीष चांदोरकर जो हैं वो हमारा करेक्ट आंसर हैं। हम आपको बता दें कि आशीष चांदोरकर जो हैं वो बेंगलुरु स्थित foundation of policy and research के निर्देशक भी हैं और ये जो अपना पदभार संभालेंगे, इनका कार्यकाल होगा उसके लिए तीन वर्ष, तीन साल के लिए इनको नियुक्त किया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन है हमारा, कौन संयुक्त राष्ट्र के व्यापार और विकास सम्मेलन अंकटाड की पहली महिला महासचिव नियुक्त हुई? ऑप्शन है हमारे पास मार्गरेट चॉन, सेकंड है उर्सला वॉन डेयर, थर्ड है रेबेका ग्रिन्सपन और लास्ट है जो गॉय। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो होगा हमारे पास ऑप्शन सी जो है रेबेका ग्रिन्सपन, वो इसका करेक्ट आंसर है। रेबेका ग्रिन्सपन जो हैं वो इसाबेले ड्यूरेट का स्थान लेंगे, यानी कि इस पद पर पहले इसाबेले ड्यूरेंट थी। अगर हम बात करें अंकटाड के बारे में तो मैं आपको इसके बारे में थोड़ा सा बता देती हूँ। अंकटाड जो है ये 1964 में एक संयुक्त महाराष्ट्र सभा द्वारा स्थापित एक स्थायी अंतर सरकारी निकाय है। इसका मुख्यालय जो है वो जिनेवा स्विट्जरलैंड में है और इसमें कुल एक सौ पचानवे सदस्य देश जो हैं वो शामिल हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है हमारा, किसे उत्तर प्रदेश राज्य मानवाधिकार आयोग का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो ऑप्शन है हमारे पास न्यायमूर्ति गोविंद माथुर, सेकंड है न्यायमूर्ति बीना नारायण के, थर्ड है न्यायमूर्ति शिव कीर्ति सिंह और लास्ट है न्यायमूर्ति सविंद्र सिंह। तो इसमें जो हमारा करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी, न्यायमूर्ति बी नारायण के। इनके अगर हम कार्यकाल की बात करें तो इनका जो कार्यकाल होगा वो तीन वर्ष या फिर सत्तर वर्ष की आयु में जो भी पहले होगा वो इनका तब तक का कार्यकाल होगा। हम आपको एक चीज़ बता दें कि राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष की जो नियुक्ति है ये राज्यपाल द्वारा की जाती है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, किसने उच्च न्यायालय, इलाहाबाद उच्च न्यायालय के नए मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ ग्रहण की है? ऑप्शन है हमारे न्यायमूर्ति अरुण मिश्रा, सेकंड है न्यायमूर्ति दीपक भाटी, थर्ड है न्यायमूर्ति गोविंद माथुर और लास्ट है न्यायमूर्ति संजय यादव। तो इसमें जो हमारा करेक्ट आंसर है वो होगा ऑप्शन डी, न्यायमूर्ति संजय यादव। न्यायमूर्ति संजय यादव जो हैं इन्होंने इलाहाबाद हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ ग्रहण की है। यह हम आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश की जो राज्यपाल हैं आनंदीबेन पटेल, उन्होंने इन्हें पद एवं गोपनीयता की शपथ भी दिलाई और इससे पहले न्यायमूर्ति गोविंद माथुर जो हैं वो इस पद पर कार्यरत थे। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अगला प्रश्न है हमारा, निम्न में से किसे हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड ने अपने प्रबंध समिति में कार्यकारी निर्देशक के रूप में नियुक्त करने की घोषणा की? ऑप्शन है हमारे पास, फर्स्ट है केदार लेले, सेकंड है श्रीनंदन सुंदरम, थर्ड है अरुण चौहान और लास्ट है इनमें से कोई नहीं। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या होगा इसमें? ऑप्शन ए जो है केदार लेले, वो हमारा करेक्ट आंसर है। इनकी अगर हम नियुक्ति की बात करें तो इनकी जो नियुक्ति है वो 1 july 2021 को हो जाएगी। और अगर हम केदार लेले के लिए एट प्रेजेंट टाइम की बात करें तो वर्तमान में वह यूनिलीवर बांग्लादेश के सीएमडी हैं और इस पद पर वह श्रीनंदन सुंदरम का स्थान लेंगे, यानी कि इससे पहले श्रीनंदन सुंदरम ने इस पद पर अपना कार्य भार दिया हुआ था। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, विश्व बैंक समूह ने निम्न में से किसे शिक्षा सलाहकार नियुक्त किया है? ऑप्शंस देख लेते हैं जल्दी से क्या है हमारे पास। फर्स्ट है अजय कुमार, सेकंड है रणजीत सिंह दिसाले, थर्ड है अमित मिश्रा और लास्ट है इनमें से कोई नहीं। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या होगा इसमें? ऑप्शन बी, रणजीत सिंह दिलाले जो हैं उन्हें हाल ही में शिक्षा सलाहकार नियुक्त किया गया है विश्व बैंक समूह के द्वारा। अगर हम इनके कार्यकाल की बात करें तो दिसंबर 2024 तक इनका कार्यकाल रहेगा। साथ ही साथ हम आपको बता दें कि रणजीत सिंह दिसाले जो हैं वो 2020 में वैश्विक शिक्षक पुरस्कार जीतने वाले पहले भारतीय भी हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, निम्न में से कौन संयुक्त राष्ट्र महासभा के छिहत्तरवें अधिवेशन के अध्यक्ष निर्वाचित हुए हैं? ऑप्शंस देख लेते हैं क्या क्या है हमारे पास। ऑप्शन है, फर्स्ट है अब्दुल्ला शाहिद, सेकंड है वोल्कन वोजिकर, थर्ड है प्रोफेसर तिजानी मोहम्मद बंदे और लास्ट है एंद्रेज किस्का। तो इसका करेक्ट आंसर होगा हमारे पास ऑप्शन ए, अब्दुल्ला शाहिद जो हैं इन्हें संयुक्त महाराष्ट्र संयुक्त राष्ट्र महासभा के छिहत्तरवें अधिवेशन के अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। अगर हम बात करें कि इनसे पहले ये किसने कार्यभार संभाला हुआ था तो इस पद पर पहले तुर्की के राजनयिक वोल्कन बोज़किर जो थे वो इस पद पर कार्यरत थे। अगर हम बात करें कुल वोट की कि अब्दुल्ला शाहिद को कुल कितने वोट प्राप्त हुए तो एक सौ तिरानवे सदस्य महासभा में हुए मतदान में एक सौ इक्यानवे वोटों में से उन्हें एक सौ तिरालीस वोट जो हैं वो इनके पक्ष में थे। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, किसने भारतीय नौसेना ऑपरेशंस के नए महानिदेशक के रूप में पदभार ग्रहण किया है? ऑप्शंस हैं, फर्स्ट है vice admiral Rajesh Pendharkar, second है vice admiral Satish Bhardwaj, third है वाइस एडमिरल दिनेश सिंह और लास्ट है वाइस एडमिरल सुरेश पेंढारकर। तो इसका करेक्ट आंसर होगा हमारा ऑप्शन ए जो है वो हमारा करेक्ट आंसर, यानी कि वाइस एडमिरल राजेश पेंढारकर जो हैं वो हमारा करेक्ट आंसर हैं। कब इन्होंने ये पदभार ग्रहण किया? तो 7 जून 2021 को इन्होंने ये पदभार ग्रहण किया था, क्योंकि 7 जून 2021 को वाइस एडमिरल राजेश पेंढारकर ने भारतीय नौसेना ऑपरेशंस के नए महानिदेशक के रूप में पदभार ग्रहण किया था। और साथ ही साथ हम आपको बता दें कि राजेश जो हैं वो पनडुब्बी रोधी युद्ध कला में विशेषज्ञ भी हैं और उन्हें जनवरी उन्नीस सौ सत्तानवे में भारतीय नौसेना में कमीशन भी प्रदान किया गया था। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला प्रश्न क्या है हमारा। अगला प्रश्न है हमारा, निम्न में से किसने देश के नए चुनाव आयुक्त के रूप में पदभार ग्रहण किया? ऑप्शंस हैं, फर्स्ट है राजीव गर्ग, सेकंड है अनूप चंद्र पांडे, थर्ड है विनोद चंद्र पांडे और लास्ट है संजय अग्रवाल। तो हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, अनूप चंद्र पांडे जो हैं वो हमारा इसमें करेक्ट आंसर है। चलिए बात करते हैं इन्होंने कब ये पदभार ग्रहण किया, तो 9 जून 2021 को इन्होंने ये पदभार ग्रहण किया था। और इसी के साथ साथ हम आपको बता दें कि ये जो हैं अनूप चंद्र पांडे, ये उन्नीस सौ चौरासी बैच के आईएएस अधिकारी भी, उत्तर प्रदेश के मुख्य सचिव भी रह चुके हैं। तो इन्होंने 9 जून 2021 को पदभार जो ग्रहण किया था, इसी के साथ साथ इसमें तीन सदस्य भारत निर्वाचन आयोग में भी थे। तो अन्य चुनाव आयुक्त कौन है? राजीव कुमार, और मुख्य चुनाव आयुक्त जो हैं सुशील चंद्रा। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, किसने असम राइफल्स के नए महानिदेशक के रूप में पदभार संभाला है? ऑप्शन है हमारे lieutenant general Anuj Vohra, second है lieutenant general Pradeep Chandra Nair, third है लेफ्टिनेंट जनरल खनीत सिंह और लास्ट है lieutenant general Pawar S general M. तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी जो है वो हमारा यहाँ पर करेक्ट आंसर है, लेफ्टिनेंट जनरल प्रदीप चंद्रन नायर। इसके बारे में अगर हम थोड़ा सा बात करें तो लेफ्टिनेंट प्रदीप चंद्रन नायर जो हैं, इन्होंने 1 जून 2021 को असम राइफल्स के 21वें महानिदेशक के रूप में अपना कार्यभार जो है वो संभाला है और इन्होंने लेफ्टिनेंट जनरल सुखदीप सांगवान का स्थान भी लिया है। अगर हम बात करें असम राइफल्स से संबंधित, तो इसका जो गठन है वो 1835 को हुआ था और 1971 में इसका नाम बदलकर असम राइफल्स रख दिया गया था और इसका जो मुख्यालय है वो शिलोंग मेघालय में स्थित है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न है हमारा, किसने अंडमान निकोबार कमान के सोलहवें कमांडर चीफ का पदभार ग्रहण किया है? तो ऑप्शन है हमारे lieutenant general Ajay Singh, second है lieutenant general Deepak Singh, third है lieutenant K general R Bhadauria और लास्ट है lieutenant Sharma ji general ji. तो हमारा इसमें करेक्ट आंसर होगा option A, lieutenant general Ajay Singh जो है इन्होंने अंडमान निकोबार के सोलहवें कमांडर चीफ का पदभार ग्रहण किया है। ये कब ग्रहण किया है इन्होंने? ये किया है इन्होंने 1 जून 2021 को इन्होंने अपना कार्यभार जो है वो संभाला है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, निम्न में से कौन वर्ष 2021-22 के लिए भारतीय उद्योग परिसंघ के नए अध्यक्ष चुने गए हैं? ऑप्शन है हमारा, फर्स्ट है टी नरेंद्रन वी, सेकंड है उदय कोटक, थर्ड है राजीव बजाज और लास्ट है विक्रम किर्लोस्कर। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है option A, T Narendran V जो है इन्होंने 2021-22 के लिए भारतीय उद्योग परिसंघ के नए अध्यक्ष जो हैं ये चुने गए हैं। साथ ही साथ हम आपको बता दें कि भारतीय उद्योग परिसंघ जो है इसकी स्थापना अठारह को हुई थी और इसका मुख्यालय जो है वो नई दिल्ली में है। साथ ही हम आपको बता दें कि टी नरेंद्रन वी जो है इन्होंने कोटक महिंद्रा बैंक के एमडी और सीईओ उदय कोटक का स्थान भी लिया है। ये जो परिसंघ है ये भारत की एक गैर सरकारी, गैर लाभ और उद्योग नेतृत्व तथा उद्योग प्रबंधित एक संगठन है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न है हमारा, केंद्र सरकार ने किसे केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड यानी कि CBDT central board of direct tax का अंतरिम अध्यक्ष नियुक्त किया है? फर्स्ट ऑप्शन है हमारा प्रमोद चंद्र मोदी, सेकंड है वीसदना एन, थर्ड है जेमोहा पात्रा बी और लास्ट है अनुजा सारंगी। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी जेमोहा पात्रा बी जो है वो करेक्ट आंसर है हमारा। अगर हम अब बात करें सीबीडीटी के बारे में यानी कि केंद्र केंद्रीय प्रत्यक्ष बोर्ड के बारे में, तो सीबीडीटी जो है ये केंद्रीय राजस्व बोर्ड अधिनियम उन्नीस के अंतर्गत एक सांविधिक प्राधिकरण के तौर पर कार्यरत है, यानी कि इसमें प्रत्यक्ष कर के उदाहरण तथा ये संग्रह से संबंधित है और इसमें एक अध्यक्ष तथा छह सदस्य शामिल भी होते हैं। अगर हम बात करें जे मोहापात्रा बी के कार्यकाल के बारे में तो तीन माह या फिर स्थायी अध्यक्ष की नियुक्ति तक, और ये जो हैं जे मोहापात्रा बी ये पहले सीबीडीटी के सदस्य भी थे। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो जैसे कि मैंने आपको वीडियो के शुरू में कहा ही था कि वीडियो के बीच में हम आपके लिए एक ज़रूरी जानकारी भी लेकर आए हैं। तो आप अगर एसएससी की तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए Unacademy के टॉप एजुकेटर्स जो हैं वो लेकर आए हैं आप लोगों के लिए फ्री वीडियो बैचेस, जिसका जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और साथ ही साथ एक चीज़ और मैं आपके फ़ायदे के लिए बता दूं कि आप जो कोड है वो भी यूज़ कर सकते हैं A S two zero two zero, जिससे कि आपको फ्री में एनरोलमेंट भी मिल सकता है। कोड एक बार ध्यान से सुन लीजिए, A S two zero two zero. तो अगर आप में से जो भी स्टूडेंट्स एसएससी की तैयारी कर रहे हैं वो एक बार Unacademy के ये टॉप एजुकेटर्स के साथ एक बार कांटेक्ट ज़रूर कर लीजिए, इनकी जो फ्री वीडियोस जो हैं उनको एक बार विजिट ज़रूर कर लीजिएगा।
चलिए बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। क्वेश्चन है हमारा, किसे अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ का पुनः अध्यक्ष चुना गया है? ऑप्शंस हैं, फर्स्ट है नरेंद्र बत्रा, सेकंड है मार्क केड्रोन, थर्ड है जोकेन पिल्डनस्टेनबर्ग और लास्ट है क्लास हार्टमैन। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए, नरेंद्र बत्रा जो है इन्हें अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ का पुनः अध्यक्ष जो है वो चुना गया है। इनको कुल मत मिले थे तिरसठ, यानी कि तिरसठ वोट इनको टोटल मिले थे और इनका कार्यकाल जो है वो 2024 तक का है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, कौन रिजर्व बैंक इनोवेशन हब के नए मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त हुए हैं? फर्स्ट ऑप्शन है हमारा राजेश बंसल, सेकंड है राजीव अरोड़ा, थर्ड है दिलीप चौहान और लास्ट है राजेश भदौरिया। तो करेक्ट आंसर है हमारे पास ऑप्शन ए राजेश बंसल। राजेश बंसल जो हैं इन्हें रिजर्व बैंक इनोवेशन हब का नया मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त किया गया है। अगर हम बात करें इनकी नियुक्ति कब हुई है तो 22 मई 2021 को राजेश बंसल को रिजर्व बैंक इनोवेशन हब का मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी कि सीईओ नियुक्त किया गया है। और साथ ही साथ अगर हम बात करें आरबीआईएच के अध्यक्ष के बारे में तो इसके अध्यक्ष हैं गोपाल कृष्णन। चलिए आगे अगला प्रश्न है हमारा, कौन केरल की पंद्रहवीं विधानसभा के नए अध्यक्ष चुने गए हैं? ऑप्शंस हैं, फर्स्ट है वीटी बलराम, सेकंड है श्री रामकृष्णन, थर्ड है सतीसन राजेश और लास्ट है एम बी राजेश। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी जो है वो करेक्ट आंसर है। एम बी राजेश जो है इन्हें केरल की पंद्रहवीं विधानसभा के नए अध्यक्ष के रूप में चुना गया है। कब नियुक्ति हुई है इनकी? 25 मई 2021 को इनकी नियुक्ति हुई है। और साथ ही साथ हम आपको बता दें कि एम बी राजेश जो हैं वो राज्य की थ्रिथाला विधानसभा क्षेत्र से पहली बार विधायक निर्वाचित हुए हैं और इन्होंने प्री रामकृष्णन जो हैं उनका स्थान लिया है। चलिए आगे बढ़ते हैं और हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन है, किसने राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग के नए अध्यक्ष के रूप में पदभार ग्रहण किया है? ऑप्शंस हैं, फर्स्ट न्यायमूर्ति अरुण कुमार मिश्रा, सेकंड है न्यायमूर्ति दीपक मिश्रा, थर्ड है न्यायमूर्ति अनिल अग्रवाल और लास्ट है न्यायमूर्ति एच एल दत्तू। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो होगा ऑप्शन ए, न्यायमूर्ति अरुण कुमार मिश्रा जो हैं उन्होंने राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के नए अध्यक्ष के रूप में पदभार ग्रहण किया है। अगर हम बात करें कि इस पद पर ये कब नियुक्त हुए हैं तो इन्होंने 2 जून 2021 को ये कार्यभार संभाला है और इन्होंने न्यायमूर्ति एच एल दत्तू का स्थान लिया है। इसकी स्थापना जो है वो 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को हुई थी। और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग जो है इसका जो मुख्यालय है वो नई दिल्ली में है। इसकी जो स्थापना है ये मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के प्रावधानों के तहत की गई थी। तो ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट और खबरों को जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ ASHUTOSH Shukla official YouTube channel पर। Till then thank you so much, be safe, stay at home.